हेमकुंड साहिब बद्रीनाथ के रास्ते से अलग होकर फूलों की घाटी के रास्ते पर स्थित है। यह सिखों का पवित्र तीर्थ स्थल है। यदि आप बद्रीनाथ जा रहे हो तो यहाँ जरूर जाएं। ऋषिकेश-बद्रीनाथ रास्ते से हटकर गोविंदघाट तक आप वाहन से पहुंच सकते हैं। इसके बाद बर्फीली और खड़ी चढ़ाई वाले रास्तों पर लगभग 13 किलोमीटर दूर स्थित है हेमकुंड साहिब गुरूद्वारा। रास्ते में पड़ने वाली फूलों की घाटी दुनिया के दुर्लभ फूलों से भरा हुआ है। यह यूनेस्को के विश्व विरासत में शामिल है। इस स्थान का उल्लेख गुरु गोबिंद सिंह द्वारा रचित दसम ग्रंथ में आता है। इस कारण यह उन लोगों के लिए विशेष महत्व रखता है जो दसम ग्रंथ में विश्वास रखते हैं। Bureau report, DNX TV, Raipur.